Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. चलिए फ्रेंड, आज बनाते हैं ब्रेड के ऐसे न्यू यूनिक सैंडविच जो बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएँगे। आज मैं दो तरीके के सैंडविच लेकर आई हूँ, मीठा और चटपटा स्पाइसी वाला। चलिए फ्रेंड, चलते हैं अब बनाने के लिए, जिससे आपके बच्चे एक बार खा लेंगे तो रोज़ लंच में बनवा कर लेके जाएँगे। चलिए फ्रेंड, इसके लिए लेंगे हम दो ब्रेड और इस पर हम दोनों साइड लगाएँगे चॉकलेट सिरप। चॉकलेट सिरप लगाने के बाद इस पे लगाएँगे हम डेयरी मिल्क की चॉकलेट। यहाँ पे दो पीसेस मैंने इसके रख दिए हैं चॉकलेट के। अब इसको ऊपर से रखते हैं ब्रेड को और चलिए उसके लिए लेंगे हम एक हैंड टोस्टर। आप इसको तवे पर भी सेक सकते हैं। यहाँ पे मैंने हैंड टोस्टर लिया है। अब इस पे लगाएँगे हम थोड़ा सा बटर या घी। दोनों साइड से हम इसको घी लगा देंगे। फिर ऊपर से रखेंगे हम ब्रेड। ब्रेड रखने के बाद इसको ढक्कन लगाएँगे और इसके बाद हम लो फ्लेम पर गैस पर इसको tost करेंगे। दोनों तरफ से हमें अलटते पलटते हुए सेक लेना है। चलिए इसे चेक करते हैं। देखिए एकदम ब्राउन तरीके से हमारा सैंडविच बन के तैयार है। इसे निकालते हैं प्लेट में। लीजिए, हमारा चॉकलेटी सैंडविच बन के तैयार हो चुका है। अब इसे करते हैं हम चॉकलेट सिरप से गार्निश। ये सैंडविच तो बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और आपके बच्चे रोज़ बनवाएंगे और बाहर से सैंडविच लाना खाना भूल जाएंगे। देखिए लग रहा है ना एकदम यूनिक और अमेजिंग सा। लीजिए, खाइए और अपने बच्चों को खिलाइए। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा like, share, comment and subscribe कीजिए। चलिए अब चलते हैं सेकंड वाले सैंडविच बनाने के लिए। इसके लिए लेंगे हम छोटे से भगोने में पानी, उसमें ऑयल डालेंगे, नमक डालेंगे और एक कटोरी हम डालेंगे इसमें सेवइयाँ। सेवइयों को हम अच्छे से बॉईल कर लेंगे। इसे सिर्फ एक या दो मिनट के लिए बॉईल करेंगे। अब पैन पे लेंगे ऑयल, उसमें डालेंगे जीरा। आप प्याज खाते हो प्याज भी डाल दीजिए और उसमें डालेंगे अदरक, टमाटर, आलू, शिमला मिर्च, कुछ हम डालेंगे मूंगफली और इसमें डालेंगे धनिया पाउडर, रेड चिली पाउडर, हल्दी पाउडर, सादा नमक, चाट मसाला, आमचूर पाउडर, सबको डाल के अच्छे से हम मिक्स करेंगे। ऊपर से डालेंगे हम बॉईल की हुई सेवइयाँ।
इन्हें सबको अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है वेजिटेबल में। वेजिटेबल बच्चे अक्सर खाना नहीं चाहते, अगर आप सैंडविच में भर के देंगे ना तो उनको पता भी नहीं चलेगा। अब हैंड टोस्टर लेंगे, उस पर लगाएँगे हल्का सा बटर, उसमें ब्रेड रखेंगे और ऊपर से इसके लगाएँगे हम वेजिटेबल वाली सेवइयाँ। इसको अच्छे से हमें लगा लेना है चारों तरफ से। अब ऊपर से रखेंगे एक ब्रेड और चटनी हमने इसलिए नहीं लगाई है क्योंकि बच्चों को पसंद नहीं है। और बच्चों, अगर आप बड़ों के लिए बनाएं तो चटनी लगा सकते हैं दोनों तरफ से। इसे भी लो फ्लेम पर हम हैंड टोस्टर से लटते पलटते हुए सेक लेंगे। चलिए इसको चेक करते हैं हम, हमारा ब्रेड बना है कि नहीं। देखिए ब्रेड अच्छे से हमारा सिक चुका है। अब इसको हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। लीजिए ऊपर से करते हैं हम गार्निश। इसको हम करेंगे mayonnaise से गार्निश। लीजिए हमारा स्पाइसी वाला भी सैंडविच बनके तैयार हो चुका है। और मुझे कमेंट करके बताइए आपको कौन सा वाला सैंडविच ज़्यादा अच्छा लगा। और एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और एंजॉय कीजिए। चलिए फ्रेंड, मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ। Thank you, bye bye.